इस प्रश्न में सिद्ध करना है दो ब्रैकेट में साइन की घात छः प्लस कॉस की घात छः, फिर माइनस तीन साइन की घात चार कॉस की घात चार प्लस एक बराबर जीरो। देखो इस प्रश्न को हल करने के लिए हम यहाँ पे दो सूत्र लगाएंगे। पहला सूत्र पहले ब्रैकेट के लिए, दूसरा सूत्र दूसरे के लिए। पहला सूत्र होगा हमारा ए प्लस बी की घात तीन बराबर होता है हमारे पास ए की घात तीन बी की घात तीन प्लस थ्री ए बी और ए प्लस बी। इसी सूत्र को हम थोड़ा सा मॉडिफाई करके इन दोनों को एक तरफ रख लेते हैं, ए की घात तीन प्लस बी की घात तीन, और बाकी सब देखो पहले बाईं तरफ ये बचेगा, इसे दाईं तरफ ले गए हम, ए प्लस बी की घात तीन और माइनस इसको जब उठा के इस तरफ लाएंगे हम तो ये हमारा साइड चिन्ह बदल जाएगा, three A B A plus B. तो पहला सूत्र तो हमारा ये होगा जो पहले ब्रैकेट में लगाएंगे। ऐसे दूसरे सूत्र के लिए देखो हमें पता है ना ए प्लस बी का वर्ग क्या होता है, ए का वर्ग प्लस बी का वर्ग प्लस टू ए बी। तो इससे हम नया सूत्र बना सकते हैं कि ए का वर्ग प्लस बी का वर्ग बराबर ए प्लस बी का वर्ग माइनस टू ए बी। तो ये हमारा दूसरा सूत्र है जो इसमें लगाएंगे हम, पहला ये लगाएंगे, दूसरा ये। इन सूत्रों का प्रयोग करते वक्त यहाँ पे ए जो है हमारा साइन स्क्वायर बनेगा। देखो इसका बायां पक्ष लेते हैं हम, बायां पक्ष लिया इसका, बाएं पक्ष में है दो, फिर साइन की घात छः है तो इसे ले सकते हैं हम साइन की घात दो उसकी घात तीन प्लस ऐसी कॉस की घात दो कॉस स्क्वायर थीटा उसकी घात तीन, ये पहला देखो अभी भी छः है ये दोनों, माइनस तीन, इसमें ले सकते हैं हम साइन की घात दो उसकी घात दो प्लस कॉस की घात दो उसकी घात दो प्लस एक। अब देखो दो, अब यहाँ पहले में हम सूत्र लगाते हैं ये वाला पहला सूत्र A cube plus B cube, मतलब देखो कॉस साइन स्क्वायर थीटा क्यूब है, कॉस स्क्वायर थीटा क्यूब है, तो क्या आएगा ए प्लस बी आएगा, मतलब सबसे पहले आएगा sine square theta plus cos square theta, दोनों प्लस किया और उसकी घात तीन, तीन घात लगा दी, माइनस थ्री ए बी, तो तीन गुणा में sine square theta cos square theta, bracket में ए प्लस बी मतलब sine square theta plus cos square theta. ये हमारे पहले ब्रैकेट का हो गया, मतलब इस पहले ब्रैकेट को हल किया इतनी देर, प्लस उसके बाद क्या आएगा माइनस, देखो प्रश्न में माइनस है यहाँ माइनस तीन, तो माइनस तीन, तो इस माइनस तीन को थोड़ा नीचे लिख लेते हैं हम, यहाँ से स्टार्ट करते हैं, माइनस तीन। अब देखो तीन के बाद ये वाला ब्रैकेट हल करते हैं हम, दूसरा ब्रैकेट। यहाँ A square plus B square है, मतलब इस वाले सूत्र को प्रयोग करना है हमें। तो उस वाले सूत्र के हिसाब से क्या ए प्लस बी आएगा, तो मतलब sine square theta plus cos square theta, ये हमारा ए और बी क्या है, साइन स्क्वायर और कॉस स्क्वायर है, इसका वर्ग minus two A B, two sine square theta cos square theta, इतना आ गया। और लास्ट में था हमारे पास, लास्ट में था प्लस वन, वो भी लिख लिया। अब इसको सरल करते हैं। देखो मुख्य काम था इन दोनों सूत्रों पे अपने प्रश्न को बदलना। अब और बदला भी हमने क्यों था, क्योंकि sine square plus cos square एक होता है। देखो दो ब्रैकेट के बाहर इसकी इसका मान हो गया एक, ए और एक की घात तीन एक ही होता है। उसके बाद देखो तीन, ये तीन आ गया, sine square theta cos square theta ऐसे ही रहेगा, ब्रैकेट का मान आ गया एक माइनस ये वाला तीन आ गया। इस ब्रैकेट को तो यहाँ बंद कर देते हैं हम, क्योंकि दो के साथ सिर्फ यही ब्रैकेट था पहले वाला। इस ब्रैकेट को बंद किया तो तीन इसके अंदर आएगा, ये तो वन हो गया, वन का स्क्वायर वन होता है, माइनस दो sine square theta cos square theta, और इसके बाद ये ब्रैकेट बंद होकर लास्ट में ये वाला एक यहाँ पे आ गया। अब आप ब्रैकेट को खोलते हैं, इस दो से इसको गुणा किया दो आया, इस दो को इससे गुणा करेंगे छः आएगा, तो छः sine square theta cos square theta minus इस तीन को इससे गुणा किया तो तीन आएगा, और इस तीन को अगर इससे करेंगे तो देखो माइनस माइनस दोनों है ना, ये प्लस हो जाएगा, छः sine square theta cos square theta, और साथ में लास्ट वाला ये प्लस वन। अब देखो ये प्लस का साइन स्क्वायर कॉस स्क्वायर छः टाइम है, छः बार है, और ये माइनस का है, कट गए, ये दो है और यहाँ पे देखो एक है, तो दो एक तीन आ गया, तीन और ये माइनस का तीन है, तो ये भी आपस में घट के जीरो आ जाएगा, और यही हमारा दाहिना पक्ष है, तो सिद्ध हो गया।